यहाँ पे एक अनदर अपडेट आ चुका है हाइपर ओएस का, जो कि रियली में काफ़ी कूल है और आपको पसंद आने वाला है, क्योंकि यहाँ पे जो एनिमेशन है स्मूथनेस है वो रियली में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग इसे बना देती है। और अगर इसके वर्जन की बात करें तो वो है हमारा HyperOS 2.0.107 simple edition, आप इसे कह सकते हो एक तरीके से, क्योंकि यहाँ पे बस ज़रूरत की चीज़ें ही ऐड करी गई और काफ़ी हद तक सिंपल रखा गया है ताकि यहाँ पे एनिमेशन और स्मूथनेस के अंदर कोई भी फ़र्क ना पड़े। और ये चीज़ आपको रियली में नोटिस होती है जब आप इसे यूज करते हो। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और चेकआउट करते हैं हर एक डिटेल को जो कुछ इसमें देखने को मिलता है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और वीडियो के एंड में मैं इंस्टॉलेशन गाइड आपको बता दूंगा कैसे डालना है। पे वॉलपेपर चाहिए तो मैं telegram पे दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड करके एआई डायनेमिक का हेल्प करते हुए आप यहां पे इससे मॉडिफाइड कर सकते हो, ठीक है। अनदर यहाँ पे अनलॉकिंग एनिमेशन काफ़ी ज़्यादा कूल देखने को मिलता है, जो कि बिल्कुल ही सही तरीके से काम करता है, नो इशूज। बाकी यहाँ पे ऐप्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग भी काफ़ी सही है। और जैसे कुछ कुछ रोम में मैंने आपको बताया था जब हम टैप करते हैं किसी सेटिंग को ओपन करते हैं तो क्विक ओपन नहीं होता, बट यहाँ पे आप देख सकते हो टैप किया ओपन किया टैप किया ओपन किया, यहाँ पे कोई भी डिले रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिल रहा, जबकि किसी किसी में कुछ ज़्यादा ही ये डिले होता है। तो ये चीज़ यहाँ पे सही है। माई डिवाइस की बात करते हैं तो यहाँ पे मैंने आपको बताया दिया है। बाकी यहाँ पे हमारे मेंटेनर का नेम देखने को मिल जाता है। चाइना में इस डिवाइस का नाम यही है, इसलिए यहाँ पे ये शो कर रहा है, तो इसे इग्नोर करो। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एंड्रॉयड 15, जहाँ पे 5 मंथ का सिक्योरिटी पैच है। कर्नल वगैरह आप देख सकते हो डिफॉल्ट है। और आजकल जो सबसे बड़ा पंगा रहता है रोम को डालने के बाद, जो कि गूगल ने एल लगा रखा है, वो है डिवाइस सर्टिफिकेशन नहीं पास होने का। बट डोंट वरी, यहाँ पे आपको ये फिक्स मिलता है, वो भी तीनों का तीनों। तो ये सबसे बड़ा एडवांटेज आपको देखने को मिलेगा इस रोम के साथ, जो कि अच्छी बात है। और हाँ, मैंने आपको बता दिया था आप बार बार इसे डालोगे तो चेक मत करते रहना, क्योंकि आप जितना ज़्यादा चेक करोगे ना उतनी जल्दी ये फेल होने के चांसेस रहते हैं। तो अगर मैंने या मेंटेनर ने बताया कि भाई ये पास है तो बस पास समझ के यूज करते जाओ जब तक कि आपको कोई दिक्कत नहीं आती यूज करते टाइम। अदरवाइज फिर बाद में आप ही कहोगे यार फेल हो गया क्या करें, तो गलती आपकी होगी वहाँ पर, ठीक है। अनदर यहाँ पे आपको जो सब कुछ अब नॉर्मल नहीं देखने को मिलता, सारी चीज़ें नॉर्मल रहती है। मोमो एप्लीकेशन के अंदर आप देख सकते हो, तो ये चीज़ अच्छी बात है। अनदर यहाँ पे आपका है जो कि डिवाइस अगर सर्टिफिकेशन की बात करें, जो कि तीनों हमारा पास है, तो आप यहाँ पे देख पाओगे। अगर मैं आता हूँ सेटिंग के अंदर तो यहाँ पे आपका डिवाइस सर्टिफाइड रहता है, तो इसमें भी आपको प्रॉब्लम नहीं आती। विजेट्स वगैरह आपके वर्किंग रहते हैं, नो इशूज। बाकी सुपर आइकन वगैरह भी आप यूज कर सकते हो, अच्छी बात है। सेटिंग के अंदर आते हैं तो यहाँ पर चाइना बेस्ड तो है, बट मल्टी लैंग्वेज ऐड कर दिया गया है, तो आपको दिक्कत नहीं आएगी लैंग्वेज सपोर्ट से रिलेटेड। और I know कि आप पूछने वाले कि मैं यहाँ पे फॉन्ट्स कौन सा यूज कर रहा हूँ, तो मैं आपको दिखा दूंगा, don't worry. Circle to search यहाँ पे दे दिया गया है, जो कि इंटरनेट कनेक्ट रहता है जब यहाँ पे शो करता है। बाकी फ्लोटिंग विंडो वगैरह ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलते हैं, कॉल टूल बॉक्स वगैरह मिल जाता है, जो कि सही तरीके से काम करता है। Battery के अंदर यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग ऐड नहीं किया गया है, क्योंकि इसे काफ़ी तक स्टॉक जैसा ही रखा गया है, तो यहाँ पे छेड़छाड़ नहीं हुई है। फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपका वर्किंग है। डिस्प्ले के अंदर यहाँ पे एक और चीज़ मिसिंग देखने को मिली, वो है यहाँ पे इंडिविजुअल ऐप का नहीं होना, क्योंकि डार्क मोड आने के बाद यहाँ पे जो लिस्ट आती है आपके वो नज़र नहीं आता। और ये बग तो भाई ऑफिशियली चाइना में MIUI 14 के टाइम से ही है, जो कि आज तक सॉल्व नहीं हुआ, इसलिए यहाँ पे आपको ये दिखाई नहीं देता।
बाकी एडवांस टेक्सचर का ऑप्शन आपको मिलता है, रिफ्रेश रेट के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, जो कि 160, 90 और 120 ये सारे ऑप्शन ऐड किए गए हैं, तो अपने नीड के हिसाब से डाल सकते हो। गेमिंग के टाइम पे आप इसे वन रख लेना ताकि आपको अच्छा एफपीएस मिले, अदरवाइज आप 120 रख सकते हो। अनदर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ये दो एक्स्ट्रा सेटिंग, जो कि फोर्सफुली सभी एप्लीकेशन पे 120 इनेबल कर देगा। इग्नोर विंडो सिक्योर फ्लैग का भी ऑप्शन यहाँ पे ऐड करा गया है। बाकी होम लॉन्चर की बात करें तो ये काफ़ी हद तक सिंपल रहता है, इसमें मो-, कोई मॉडिफिकेशन नहीं है, but four into six, four into seven और फाइव इंटू नाइन का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि आप अपने हिसाब से अपने जो आइकन्स वगैरह को अरेंज कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देगी। इसके अलावा आपको यहाँ पे कुछ भी एक्स्ट्रा सेटिंग कस्टमाइजेशन देखने को नहीं मिलता, तो ये चीज़ भी मैं कहूँगा कि सही है, ताकि लॉन्चर आपका बेटर रिस्पॉन्स करे और आपको स्मूथनेस फील हो। नोटिफिकेशन के अंदर वही सिंपल से बेसिक से चीज़ें आपको देखने को मिलती है, यहाँ पे भी कोई चेंज आपको देखने को नहीं मिलता। लॉक स्क्रीन पे भी यहाँ पे कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है, सारी चीज़ें वही है। और ये है हमारा वॉलपेपर पर्सनलाइजेशन, जहाँ पे एओडी की बात करें तो ये आपको यहाँ पे अनलॉक मिल जाता है, जो कि टेन सेकेंड स्मार्ट वगैरह रखा गया है, जो कि आप यूज कर सकते हो। और यहाँ पे डायनेमिक, जो कि मैंने यहाँ पे इसे क्रिएट किया है, ये वॉलपेपर मैं आपको दे दूंगा क्योंकि आप लोग I know की डिमांड करने वाले हो। बाकी कुछ भी एक्स्ट्रा मॉडिफिकेशन आपको देखने को नहीं मिलता। और आप देखो बस टच किया स्लाइड हो रहा है, टच किया स्लाइड हो रहा है, ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे एक्यूरेट बना देती है। तो कैमरे की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो कैमरा हमारा 6.1 का यूज किया गया है, जो कि लाइका का था, जिसे आप HyperOS 2.2 भी कह सकते हो, जिसमें आपको सारे फीचर्स मिलते हैं लेटेस्ट वाले, और ये बिल्कुल ही परफेक्टली काम करता है। जहाँ पे आप देखो ये फोटो का अलग टैब है, वीडियो का अलग सेशन है और जनरल का अलग देखने को मिलता है। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो दे रखा था, तो वो कैमरा यहाँ पे आपको मिल जाएगा, जो कि बिल्कुल ही सही तरीके से काम करता है। यहाँ पे फोल्डर के अंदर ज़्यादा फीचर्स नहीं है, शुरू से अभी तक यहाँ पे यही देखने को मिल जाता है। जेमिनाई बाय डिफॉल्ट दिया गया है। कंट्रोल सेंटर भी यहाँ पे आपको नॉर्मल ही रखा गया है, कोई मॉडिफिकेशन नहीं है। और हाँ देखो कोई भी जिटर वगैरह आपको देखने को नहीं मिल रहा है, ना ही कोई लैग देखने को मिल रहा है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे सजेस्ट करूँगा कि अगर आप इसे डालते हो, इंस्टॉल करते हो, तो कम से कम वन डे इसे कंटिन्यू यूज करना। सेकेंड डे से आपको इसके अंदर इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, चाहे वो बैटरी का हो, स्मूथनेस का हो या हीटिंग कंट्रोल वगैरह हो। क्योंकि आप फर्स्ट डे ही गेमिंग वगैरह करते हो, बाकी चीज़ें करते हो, तो आपको हीट वगैरह देखने को मिलेगा। क्योंकि कोई भी रोम डालो तो हल्का सेटल होने का टाइम दिया करो, कम से कम वन डे का, उसके बाद आपको चीज़ें बेटर नजर आएगी। और कुछ लोगों का ओपिनियन भी मैंने देखा है कि उन्होंने यहाँ पे सिक्सटी एफपीएस में गेम प्ले किया है वन आवर्स टू आवर्स तक, जबकि कोई दिक्कत नहीं आया, बिल्कुल अच्छे से काम किया और नॉर्मल Battery ड्रॉप भी देखने को मिला। तो यहाँ पे आपको Battery से रिलेटेड भी ज़्यादा शिकायत नहीं होगी जैसे कि बाकी अदर रोम में हो जाती है। रही बात बाकी अदर टेस्ट रिजल्ट की, तो यहाँ पे आप देखो बाय डिफॉल्ट इतने ही आपको सिस्टम के ऐप देखने को मिलते हैं, जो कि सही है। बाकी यहाँ पे एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाता है, Dolby Vision, H D R, H D R ten का भी सपोर्ट आपको मिल जाएगा। फोटो स्टोरेज अनलॉक दिया गया है, जो कि नॉर्मल बेसिक नीड है आज के टाइम पे मोड रोम की, और ये चीज़ यहाँ पे आपको फुलफिल मिलता है। बाकी यहाँ पे गैलरी की बात करें तो गैलरी भी लेटेस्ट वाला है, जहाँ पे मोस्टली सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती। आप स्क्रीनशॉट के ऊपर अपने डिवाइस का फ्रेम ऐड कर सकते हो, जो कि अच्छी बात है। साथ साथ यहाँ पर हम बात करें Battery ड्रॉप की, तो देखो फोर्टी के बाद मॉर्निंग में आता है थर्टी सिक्स, जहाँ पे फुल नाइट में फोर परसेंट का Battery ड्रॉप है, जो कि नाइन थर्टी सिक्स मिनट का सिम कार्ड नहीं डाला हुआ है। तो ये मैं कहूँ थोड़ा सा ज़्यादा है बाकी अदर नॉर्मल ओएस के कंपैरिजन में। अगर ये दो परसेंट के आसपास रहता तो कॉमन रहता, बट यहाँ पे फोर परसेंट है तो थोड़ा सा मैं ज़्यादा कहूँगा, ज़्यादा भी ज़्यादा नहीं है।
Battery चार्जिंग स्पीड की बात करें तो 27 में यहाँ पे 64 परसेंट चार्ज हुआ है, जो कि मैं कहूँ अच्छा है, कोई बुरा नहीं है, क्योंकि आप सभी को पता है कि 90 के बाद चार्जिंग थोड़ी स्लो हो जाती है, कितना भी फास्ट चार्जर क्यों ना दिया जाए। इसकी वजह से यहाँ पे टाइमिंग आपको थोड़ा गड़बड़ दिखाई दे रहा बट मैं बता रहा हूँ ना कि आपको चार्जिंग सही मिलेगा। ये है हमारा नॉर्मल टेस्ट सीपीयू टोटल का, जो कि काफ़ी ग्रीन है, काफ़ी सही है, बट अगर आप स्कोर की बात करो तो ये आपको डाउन साइड थोड़ा सा नजर आता है, जो कि तीन लाख तिरासी हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख उनचास हज़ार है, नाइन्टी थ्री का परसेंटेज है, और ये विदाउट गेम टर्बो वगैरह की है, और ये मॉर्निंग के टाइम का टेस्टिंग है जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक नॉर्मल फैन चालू था। इसके बाद मैंने इसे गेम टर्बो में डाला तो आप यहाँ पे देखोगे कि तीन लाख चौरासी हज़ार मैक्स आता है, मिनिमम यहाँ पे तीन लाख चौवन हज़ार और नाइन्टी फोर का परसेंटेज, यानी ओनली ऑन एक परसेंट का ही डिफरेंट आया है। और गेम टर्बो का बूस्ट मोड ऑन करने के बाद तो कोई खास बिग डिफरेंट नहीं आया। उसके बाद मैंने यहाँ पे गेम टर्बो को बैलेंस पे सेट किया और दोबारा चेक किया तो तीन लाख तिरानवे हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख छप्पन हज़ार नाइन्टी फोर का परसेंटेज सिमिलर ही है। तो यहाँ पे भाई कोई खास बिग चेंज नहीं आ रहा है, चाहे आप गेम टर्बो में डालो या गेम टर्बो का वाइल्ड मोड ऑन करो या फिर विदाउट गेम टर्बो का प्ले करो, तीनों में सिमिलर परफॉर्मेंस देखने को मिला। तो ये चीज़ सही है, बट थोड़ा सा और ज़्यादा तो कोई बुरा नहीं रहता, लेकिन मैं कहूँगा अच्छा है, कोई खास बेकार मैं नहीं कहने वाला। अंटू स्कोर भी ओवरऑल काफ़ी सही देखने को मिलता है, जहाँ पे आप देखो हीटिंग कंट्रोल भी है और Battery ड्रॉप सेवन परसेंट गया है। बाकी यहाँ पे गीकबेंच भी ओवरऑल अच्छा ही है, थोड़ा और बेटर I know कि आता है, बट यहाँ पे थोड़ा सा परफॉर्मेंस को अंडर रखा गया है ताकि आपको स्मूथनेस बेटर मिले, Battery बैकअप अच्छा मिले और गेमिंग में कोई दिक्कत भी ना आए, यानी बैलेंस रिजल्ट रखा गया है। और ये चीज़ यहाँ पे दिखाई देती है टेस्ट के अंदर भी, और लोगों ने जो प्ले किया है ना उनका भी ओपिनियन काफ़ी अच्छा आया है इस रोम के बारे में। और गेमिंग के अंदर आपको एक्सट्रीम प्लस और अल्ट्रा एक्सट्रीम भी सेटिंग मिल जाता है, जिस पे आप गेम प्ले वगैरह अपना करना चाहते हो तो कर सकते हो, जो कि अच्छी बात है। और रही बात यहाँ पे कैमरा वगैरह, तो मैंने आपको शो कर ही दिया, कुछ फोटोज वगैरह क्लिक किए थे वो भी सही आ रहे हैं। और इंस्टॉल कैसे करना है, तो एक हाइब्रिड रोम है, तो हाइब्रिड का आपको प्रोसेस पता ही है, बट मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे इंस्टॉल करना है। थ्यो रोम का इंस्टॉलेशन है, बस आप प्रोसेस को फॉलो कर लेना, बैट फाइल को रन कर देना है, आपके फ़ोन के अंदर इजीली डल जाएगा। और मेरी तरफ से ये रोम रिकमेंडेड भी होने वाला है, क्योंकि हर जरूरत की चीज़ें यहाँ पे फुल फिल करी गई है, चाहे आपका बैंकिंग ऐप से रिलेटेड का प्रॉब्लम हो या डिवाइस सर्टिफिकेशन का प्रॉब्लम हो या फिर आपका Battery से रिलेटेड भी यहाँ पे इंप्रूवमेंट किया गया है। और स्मूथनेस तो भाई रियली में आपको यहाँ पे मिलता ही मिलता है। बट आप अपना ओपिनियन मुझे ज़रूर शेयर करना कि आपको ये रोम कैसा लगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye. ये एक इंस्टॉलेशन गाइड है, तो ठीक से सुनना, समझना और फॉलो करना है आपको। सबसे पहले आपको अपने फोन को स्विच ऑफ कर लेना है। पासवर्ड मोड ऑन करने के लिए पावर टर्न एंड वॉल्यूम डाउन को लॉन्ग प्रेस करें। पासवर्ड मोड ऑन आपको उसी से कनेक्ट कर देना है। अब जो भी रोम आप फ्लैश करें उसे अनजिप कर लेना, जैसे कि मैंने कर रखा है। उसके अंदर आपको इंस्टॉलर बैट फाइल देखने को मिलेगा, जो कि अलग अलग नेम से आपको दिखाई दे सकता है, तो अपने हिसाब से पिक कर लेना और डबल क्लिक करके रन कर देना। आपसे मैं भी पूछ सकता है कि फॉर्मेट करना है या नहीं, तो जो भी यहाँ पे एक लिखा हुआ आएगा उसके हिसाब से आपको कमांड को एंटर कर देना है। रूट का अगर ऑप्शन आता है तो आप अपने हिसाब से रूट सेलेक्ट कर सकते हो। अगर के एस सी वगैरह या कर्नल वगैरह जो कुछ भी आता है यहाँ पे सी एम डी के ऊपर, अपने हिसाब से सिलेक्ट करते जाना। उसके बाद ये इंस्टॉलेशन चालू हो जाएगा, जिसमें पाँच या दस मिनट के अंदर ही कंप्लीट हो जाएगा पूरा प्रोसेस। फ्लैशिंग कंप्लीट हो गया है, फ़ोन पे बूट लोगो आ चुका है और टूल पे लिखा हुआ आ गया प्रेस एनी की। समटाइम ये लिखा हुआ नहीं आता है, समटाइम आपसे पूछ देगा कि फॉर्मेट करना है या नहीं। जो कुछ भी आता है उसके हिसाब से आप है जो अपना काम कर लेना और उसके बाद आपका है जो फ़ोन कुछ ही मिनट में बूट कर जाएगा हाइब्रिड मेथड यानी बैट फाइल रन करने के बाद। यहाँ पे आप देख सकते हो फ़ोन ऑन हो चुका है काफ़ी ईजी तरीके से।